दोस्तों, महेंद्र सिंह धोनी एक ऐसा नाम है जिनको हर कोई जानता होगा। हर खिलाड़ी का सपना होता है महेंद्र सिंह धोनी से मिलने का। चेन्नई सुपर किंग के कप्तान महेंद्र सिंह धोनी ने अपने ipl 2020 के आखिरी मैच के बाद एक बहुत बड़ा बयान दिया। दरअसल कई खिलाड़ियों का ms Dhoni की जर्सी इकट्ठा करते हुए देखा गया था। जॉश बटलर और वरुण चक्रवर्ती जैसे प्लेयर्स को ms Dhoni ने सीएसके की अपनी सात नंबर की साइन की हुई जर्सी दी थी। इसके बारे में उन्होंने एक चौंकाने वाला बयान दिया है। रविवार को किंग्स इलेवन पंजाब के खिलाफ जीत के बाद हर्ष भोगले ने ms Dhoni से इसका कारण पूछा। भोगले ने पूछा कि क्यों सभी प्लेयर्स उनकी जर्सी के साथ नजर आ रहे हैं। इस पर ms Dhoni ने एक शानदार जवाब दिया। उन्होंने कहा है, तो दोस्तों क्या कहा है, इससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो आपको सबसे पहले देखने को मिले। महेंद्र सिंह धोनी ने जवाब देते हुए कहा, शायद सबको लगा कि मैं रिटायर हो रहा हूं और इसलिए वो मेरी चेन्नई सुपर किंग की जर्सी इकट्ठा कर रहे थे। मैं इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास ले चुका हूं, तो शायद सबको लगा कि ipl से भी मैं रिटायर हो रहा हूं। निश्चित तौर पर मैं संन्यास नहीं ले रहा हूं। तो दरअसल इस मैच की शुरुआत से पहले भी ms Dhoni ने ipl से संन्यास लेने की खबरों को नकार दिया था। किंग्स इलेवन पंजाब के खिलाफ टॉस के दौरान महेंद्र सिंह धोनी से जब पूछा गया कि येलो जर्सी यानी कि चेन्नई सुपर किंग के लिए आपका आखिरी मैच है, इस पर महेंद्र सिंह धोनी ने जवाब देते किया, निश्चित रूप से मैं नहीं। इस बयान पर महेंद्र सिंह धोनी ने स्पष्ट संदेश दिया है कि अगले साल भी चेन्नई सुपर किंग के लिए खेलेंगे और सीएसके की कैप्टन भी रहने वाले हैं। इस साल ipl में महेंद्र सिंह धोनी बतौर कप्तान अपना कमाल दिखाने में नाकाम रहे। महेंद्र सिंह धोनी के पास अच्छी टीम थी, लेकिन समय सही समय पर किसी का भी प्रदर्शन उच्च स्तर पर नहीं रहा। चेन्नई सुपर किंग इस साल ipl 2020 के पॉइंट टेबल में सातवें नंबर पर है। हालांकि 12 पॉइंट जरूर है। टोटल 14 मैचों में से 6 मैच जरूर जीती है, जबकि 8 में हार का सामना करना पड़ा है और पॉइंट टेबल में सातवें नंबर पर है। वहीं आठवें नंबर पर राजस्थान रॉयल्स है। इस साल उनका कोई भी खिलाड़ी अच्छा नहीं खेला है, चाहे वो शेन वाटसन हो, फैफ डुप्लेसी थोड़े से अच्छे खेलते हुए नजर आए थे। हालांकि रायडू भी स्टार्टिंग के मैच अच्छे खेले थे, बाद में वो भी फ्लॉप साबित हुए, जिसकी वजह से उनकी टीम इस साल उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाई और ipl 2020 के प्लेऑफ से बाहर हो चुकी है। तो दोस्तों धोनी के फैंस के लिए बहुत ही अच्छी खबर है, क्योंकि अगर वो ब्लू जर्सी में तो अभी नज़र नहीं आने वाले हैं, लेकिन येलो जर्सी में एक साल और हमको देखने को मिलने वाले हैं महेंद्र सिंह धोनी। हालांकि ipl 2020 स्टार्ट होने वाले बाद पाँच छः महीने बाकी है, क्योंकि अप्रैल या फिर मार्च एंडिंग में ipl 2020 चालू हो जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching.